नमस्कार दोस्तों, Gillwan Eyecare YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए नया विषय लेकर आया हूं। आज का हमारा विषय है कॉमन आई प्रॉब्लम और उनके सॉल्यूशन। दोस्तों, आज हम उन सवालों के बारे में चर्चा करेंगे जो आम लोगों के मन में होते हैं और उनका क्या सॉल्यूशन होता है। तो आइए video शुरू करते हैं। जो पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों, क्या safed motiya का ऑपरेशन मोतियाबिंद पकने के बाद कराना चाहिए या पहले कराना चाहिए? बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों। और ये safed motiya उम्र के हिसाब से जो है आम आदमी को होता है। पचपन या साठ साल की उम्र के बाद जो है पचानवे परसेंट लोगों में दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है। तो इसको ध्यान से सुने। safed motiya का ऑपरेशन दोस्तों, आजकल जो विधि है फेको एमल्सिफिकेशन, इसके अंदर दोस्तों वो पकने के बाद जो है वो उल्टा प्रॉब्लम आती है और पकने से पहले ऑपरेशन करा लेना चाहिए। जब मोतिया आंख में पचास साठ परसेंट हो जाए तो उसी वक्त, क्योंकि उसको लेंस को काटना पड़ता है नीडल से, और जब मोतिया ज़्यादा पक जाता है तो काटने में उल्टा दिक्कत होती है। अतः दोस्तों, जिस भी भाई को मोतिया है वो समय रहते ऑपरेशन कराए जिससे कि उसका रिजल्ट सही आए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्या safed motiya और kala motiya दोनों साथ साथ हो सकते हैं? हाँ दोस्तों, ऐसा नहीं है कि किसी की आंख में safed motiya है तो kala motiya नहीं हो सकता और kala motiya है तो सफ़ेद नहीं हो सकता। दोस्तों, ये दोनों भी साथ साथ हो सकते हैं और दोनों का साथ साथ उपचार भी किया जा सकता है और दोनों का ऑपरेशन भी साथ साथ हो सकता है दोस्तों। अतः safed और kala motiya दोनों भी एक आंख में किसी भी पेशेंट के या दोनों आंखों में साथ साथ हो सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, चश्मा हटाने के लिए laser operation किस उम्र के बाद कराना चाहिए? बड़ा ही जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आजकल जो है बच्चे इक्कीस बाईस साल की उम्र के बाद लेजर के लिए जो है इंटरेस्टेड होते हैं, जो चश्मा नहीं पहनना चाहते। तो अतः दोस्तों laser operation किस उम्र के बाद कराना चाहिए? ये दोस्तों जो लेजर का ऑपरेशन होता है, जब हमारा नंबर स्थायी हो जाए, बदलना रुक जाए, नंबर बढ़ना रुक जाए, उसके बाद कराया जाता है। और ये हमारी ग्रोथ इक्कीस साल की जो है उम्र के बाद जो है कंप्लीट हो जाती है, नंबर हमारा स्थायी हो जाता है, नंबर में कोई बदलाव नहीं आता। अतः दोस्तों लेजर के लिए सही उम्र इक्कीस या बाईस साल के बाद कराना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है, नज़दीक की नज़र किस उम्र के बाद कम होनी शुरू होती है? दोस्तों, जो हमारी उम्र जब चालीस साल से ऊपर होती है और नज़दीक का हमें कम दिखाई देना शुरू हो जाता है, उसके लिए हमें पास का चश्मा लगाना पड़ता है। और कोई ज़रूरी नहीं दोस्तों कि हर किसी की जो है चालीस साल की उम्र के बाद ही नज़र कम होती है, किसी की अड़तीस में भी हो सकती है, किसी की बयालीस में भी हो सकती है, लेकिन एक एवरेज एज चालीस साल काउंट होती है दोस्तों। तो चालीस साल की उम्र के बाद लगभग नज़दीक का चश्मा हर किसी को लगाना पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है, क्या colour blindness की बीमारी का कोई इलाज है? दोस्तों, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। colour blindness की जो प्रॉब्लम जिसको होती है दोस्तों, उसको उम्र भर रहती है वो, ना इसका कोई ऑपरेशन होता है दोस्तों, ना इसको मेडिसिन से ठीक किया जा सकता है, और वो भर्ती में भी जो है वो फिट नहीं होता दोस्तों, अनफिट हो जाता है, चाहे वो रेलवे की भर्ती हो, चाहे वो आर्मी की भर्ती हो, चाहे वो पुलिस की। दोस्तों, ये ऐसी बीमारी है, ये जन्म से होती है और इसका कोई भी इलाज नहीं होता दोस्तों। आज के विषय में दोस्तों इतना ही। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।